Hi guys, welcome back to this new video. So आज फिर से हम इस वीडियो में एक राइटिंग टास्क चेक करेंगे। तो ये राइटिंग टास्क कृष्णा का है और ये भी मैंने टेलीग्राम ग्रुप से पिक किया है। टेलीग्राम ग्रुप का लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा अगर आप अपना भी टास्क चेक करवाना चाहते हो तो। ओके, तो इसमें सब कुछ देखेंगे, इसमें TIMESTAMP भी मैं नीचे दे दूंगा। अगर आपको डायरेक्ट FEEDBACK पर मूव होना है तो आप FEEDBACK पर जा सकते हो। ओके, लेकिन मैं चाहता हूं कि आप पूरा टास्क एक बार जरूर देखिए और देखिए और कैसे कैसे मिस्टेक्स हैं इसमें जो मैंने अब तक नहीं देखी हैं। ओके, और कैसे कैसे आइडियाज, किस किस तरह के वोकैब हम यूज कर सकते हैं, प्लीज कमेंट बॉक्स में शेयर जरूर कीजिएगा ताकि और दूसरे स्टूडेंट्स जो इस वीडियो को देख रहे हैं उनके लिए बहुत ज्यादा बेनिफिशियल हो सके। Okay, so let get started with this video. और सबसे पहले टॉपिक देखते हैं। यहाँ राइटिंग टास्क टू का टॉपिक हमारे पास, और टॉपिक हमारे पास कुछ इस तरह से है, interviews from basic selection criteria for most, most large companies. However, some people think that an interview is not a reliable method at choosing who's to employ and there are other better method. To what extent do you agree, disagree? तो to what extent के ऊपर हम पहले भी बात कर चुके हैं। To what extent में हम किस तरह के ज्यादातर फॉलो करते हैं, हम ज्यादातर to what extent में फॉलो करते हैं सेवेंटी थर्टी। ओके, सेवेंटी थर्टी इसका स्ट्रक्चर हम फॉलो करते हैं। सेवेंटी द्वारा आपको अगेन बताना चाहता हूं कि अगर आप एग्री हो तो सेवेंटी परसेंट आप एग्री में लिखोगे, अगर आप डिसएग्री हो तो सेवेंटी परसेंट आप डिसएग्री में लिखोगे। ओके, और रेस्ट ऑफ द थर्टी परसेंट जो भी कंट्रास्ट स्टेटमेंट होगी हमारे पास, लाइक डिसएग्रीमेंट की या फिर एग्रीमेंट की। ओके, तो सबसे पहले हम देखते हैं कि इसमें इंट्रोडक्शन कृष्णा जी ने अपनी कैसी बनाई है, क्योंकि सारा कुछ सा, हर एक फोर के फोर क्राइटेरिया हमारे लिए जरूरी है राइटिंग टास्क टू में अगर हम अच्छा स्कोर करना चाहते हैं। ओके, इसके लिए हमारे पास पैराफ्रेजिंग भी जरूरी है, इसके लिए हमारे पास और जर्नल स्टेटमेंट भी कभी-कभी जरूरी है, और सबसे इंपॉर्टेंट जो हमारे पास है वो है हमारा ओपिनियन, कि हम किस तरह से अपना opinion in front of examiner express कर रहे हैं। ओके, और ओपिनियन हो सके तो अपनी इंट्रोडक्शन में देने की कोशिश कीजिए, क्योंकि कई स्टूडेंट्स क्या करते हैं कि अपना कंक्लूजन में भी ओपिनियन देते हैं। कंक्लूजन में बताऊंगा कि किस तरह से ओपिनियन दे सकते हैं, लेकिन सबसे पहले इंट्रोडक्शन की तरफ चलते हैं। तो इंट्रोडक्शन देखते हैं। इंट्रोडक्शन में इन्होंने कहा है most large companies take interviews for selecting. Okay, for selecting, selecting के लिए, किस किसकी सिलेक्टिंग के लिए, ये उन्होंने डिस्क्राइब नहीं किया। While some people believe that, some people believe that, ये आई थिंक सो बहुत ज्यादा कॉमन हो चुका है। ओके, लाइक मैं कहूं कि सम पीपल बिलीव दैट की जगह भी आप कुछ और यूज कर सकते हो। क्या यूज कर सकते हो? तो इसकी जगह हम यूज करेंगे most of the individuals, individuals believe that या opine that, opine that. Okay, तो इस तरह से हम यूज कर सकते हैं इसको, ओपाइन दैट। तो ये प्लीज नोट डाउन कर लीजिए। कहीं भी आपके पास अगर सम पीपल, सर्टेन पीपल या कुछ भी ऐसा आता है तो इसको भी पैराफ्रेज कीजिए, इसको भी आप पैराफ्रेज कीजिए, जिससे आपका जो बैंड स्कोर है डिडक्ट नहीं होगा, लेकिन चांसेस बढ़ सकते हैं कि आपका अच्छा स्कोर आए। ओके, तो अगर हम कर सकते हैं तो क्यों ना करें, हम दोबारा वही चीज क्यों लिखें जो हमें स्टेटमेंट में लिखी पहले से मिली है। ओके, जैसे स्टेटमेंट में पहले ही लिख रखा है some people think that an interview is not a reliable method, कि ये एक अच्छा मेथड नहीं है, तो हम किस तरह से पैराफ्रेज कर सकते हैं। इन्होंने किस तरह से किया है कि most companies are large companies take interviews for selecting, for selecting the employees हम लिख सकते हैं, वाइल जबकि कुछ लोग बिलीव करते हैं there are many more methods, इसमें कुछ भी, इससे बहुत अच्छी पैराफ्रेजिंग हो सकती थी। अगर मैं आपको पैराफ्रेज करके दिखाऊं तो मैं ये कहूंगा कि हम सबसे पहले डायरेक्ट पैराफ्रेजिंग से शुरू करते हैं विदाउट जर्नल लाइन। आपको पता है कि हम सबसे पहले किसका यूज करते हैं, सबसे पहले हम जर्नल लाइन का यूज करते हैं, जर्नल लाइन, उसके बाद हम पैराफ्रेज करते हैं, फिर उसके बाद हम ओपिनियन देते हैं अपना ओपिनियन, ठीक है। तो मैं आपको यही सजेस्ट करूंगा कि इसी स्ट्रक्चर की तरफ चलिए। आप अगर जर्नल लाइन नहीं देना चाहते तो मत दीजिए। अब इंट्रोडक्शन इनकी ठीक करते हैं और देखते हैं इंट्रोडक्शन में क्या कुछ हम ऐड कर सकते हैं या फिर क्या कुछ हम डिडक्ट कर सकते हैं। तो सबसे पहले पैराफ्रेज करते हैं इनकी। पैराफ्रेज में मैं यहीं से शुरू करूंगा। Most of the individuals opine that, क्या ओपाइन करते हैं, interviews are the not superior way to hiring the employment, इस तरह से कर सकते हैं। While other methods also plays a part and partial role, या फिर other methods also plays a indispensable role to hiring the employees. Okay, तो इस तरह से मैं पैराफ्रेज कर सकता हूं। होप सो यहां मैं लिख नहीं सकता आपके लिए, मैं लिख के भी आपको जरूर दिखाता अगर लिख सकता तो, लेकिन अब के लिए आपको प्लीज नोट डाउन कर लो, एक बार दोबारा से सुनो मैंने क्या कहा है और फिर दोबारा नोट डाउन करो, एक भी मिस्टेक मत करना, और फिर बाद में देखना नोटबुक पे जो भी आपने लगाई है कि किस तरह से मैंने इसको पैराफ्रेज किया है। ओके, आपके लिए बहुत ज्यादा ईजी हो जाएगा। अब मेन इंपॉर्टेंट जो हमारे पास है ओपिनियन, उसके ऊपर चलते हैं। ओपिनियन आई पार्शली, ओके, आपको सबसे फर्स्ट थिंग मैं आपको बताना चाहता हूं बात कि आपको पार्शली कभी भी नहीं होना, आपको डू यू एग्री डिसएग्री में पार्शली नहीं होना, डिस्कस बोथ भी में पार्शली नहीं होना, मतलब पार्शली का यूज ही नहीं करना है। ओके, या तो आप स्ट्रांगली हो, एग्री हो या डिसएग्री हो, आप सिर्फ एग्री भी लिखोगे ना उसका मतलब भी हम यहां से ये देखेंगे कि आप सेवेंटी थर्टी जाना चाहते हो। ओके, कुछ भी लिखो, मतलब पार्शली मत लिखो। पार्शली का मतलब होता है कि आधा अधूरा, कि आप कम हो ज्यादा हो। अब एग्जामिनर को इतना डीपली जाने की जरूरत नहीं है, आप सिर्फ स्ट्रांगली लिखो agree, partially, okay, strongly agree, strongly disagree, सिर्फ आप ये लिख सकते हो, लेकिन पार्शली मत लिखो। अगर आप मेरे रिकॉर्डिंग मतलब according to my writing skills उस पर चलना चाहते हो तो पार्शली मत लिखो। ओके, तो नेक्स्ट चलते हैं, नेक्स्ट डायरेक्ट बीपी पे देखते हैं। इंट्रोडक्शन में बहुत कुछ अच्छा हो सकता था और मैंने कहीं हद तक ठीक करने की कोशिश भी की, लेकिन इन्होंने ओपिनियन भी अपना ठीक नहीं दिया, क्योंकि यहाँ I agree with this statement, और इन्होंने ये भी नहीं बताया कि मैं आगे नेक्स्ट पैराग्राफ में क्या चीज कहना चाहता हूँ। ठीक है, तो आगे पैराग्राफ में नहीं कहना चाहते तो डोंट वरी, आप एग्री क्यों हो इससे रिलेटेड आप एक आइडिया यहां पर दे सकते हो। वो किस तरह से, ये वीडियो जरूर देखना जो आप पॉपअप पे आपकी स्क्रीन पर इस टाइम आ रही है। ओके, ये आपकी कहीं हद तक मदद करेगी। अब सर चलते हैं हम बॉडी पैराग्राफ की तरफ। बॉडी पैराग्राफ में देखेंगे तो बॉडी पैराग्राफ देखते हैं, इसमें इन्होंने बात की है फर्स्टली, फर्स्टली हम आइडिया के लिए यूज करते हैं, लेकिन आप to commence with, to begin with या फिर आप कोई भी कनेक्टर का यूज ना करो, ये कुछ भी मैटर नहीं करता। Okay, firstly interview is good thing which conducted by companies because they check their achievements. Okay, achievement check करना चाहते हैं, अचीवमेंट नहीं, आप इसकी जगह आप लिख सकते हो एबिलिटीज, वो उसकी एबिलिटीज चेक करना चाहते हैं। ओके, क्या लिख सकते हो, abilities, abilities. Interview is take by, sorry, interview is taken by, यहां पैसिव का यूज कर रहे हो तो आप यहाँ टेकन का यूज करोगे, इज टेकन ये पैसिव फॉर्म बन जाएगी। इंटरव्यूज आर, ओके, एक इंटरव्यू नहीं ज्यादा interview, interviews are taken by all companies and after that, after that they choose one among all. One ये आपको नहीं पता वो वन चूज करते हैं या मोर देन वन चूज करते हैं, तो इसका बिल्कुल भी मतलब इतना डीपली यार इतना सीरियस ना लो टास्क को। ओके, जो भी अपने आइडियाज हैं सबसे पहले अपने आइडियाज को नोट डाउन करो, जैसे यहाँ पर आप आइडियाज नोट डाउन कर लो एग्री के, और यहाँ पर आप डिसएग्री के नोट डाउन कर लो, फिर उसके बाद इनको एक स्ट्रक्चर में फॉर्म करो। ओके, तो मैं वीडियो डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, उसके अकॉर्डिंग जरूर चलना, उसको जरूर देखना एक बार। ओके, मैं आपको ये कह सकता हूं कि अगर आप सबसे पहले अपना आइडियाज प्लान करोगे, फाइव मिनट आपको आइडियाज प्लान करने में लगेंगे, लेकिन उसके बाद आपके स्ट्रक्चर्स बहुत अच्छे बनेंगे। ओके, तो firstly interview, uh, interview are taken by all companies and after that they choose one among all who is best for their company. Okay, Who is best for their company. In interviews they had, they had, had यहाँ पास्ट फॉर्म है तो पास्ट फॉर्म का हमें यूज नहीं करना यहाँ पर, हैड की जगह आप हैज भी लगा सकते थे, लेकिन हमें पास्ट फॉर्म का यूज नहीं करना, तो ये सेंटेंस स्ट्रक्चर गलत हो गया। Has face to face interview, face to face interview को हम और क्या बोल सकते हैं, ओके, और हम बोल सकते हैं एक वोकैब थी इस टाइम मेरे याद नहीं आ रही, और जब इससे ही लेक्चर में आगे याद आएगी आपको जरूर बताऊंगा। Face to face interview and, uh, candidate answer their question, so they जज their personality also, they can जज their ability, okay, ability इन्होंने यूज किया to handle pressure and confidence. यार आपने पूरा इंटरव्यू लिख दिया, आपका साइंस के स्टूडेंट हो क्या, तो मतलब कहने का मतलब मेरा सिंपली ये है कि इतना यार डीपली नहीं जाना। यहाँ ना तो आपने एग्जांपल दिया है, ना आपने ये कुछ एग्जामिनर को बताया है कि ये मैं आइडियाज़ क्यों अपना डिस्क्राइब कर रहा हूँ, कि एक ऐसा आइडिया क्यों, ये तो मतलब जनरली आपने बोला ना, मुझे अच्छा नहीं लगा ये बीपी वन। बीपी टू की तरफ चलते हैं और देखते हैं। तो secondly there are many other methods, okay आप अदर मेथड्स की तरफ चले गए, मतलब कि आपने यहाँ फिफ्टी परसेंट दिया अपना, मतलब आपने यहाँ फिफ्टी परसेंट दिया अपना और फिफ्टी आप यहाँ दे रहे हो, तो पार्शली का मतलब हमारे पास क्या होता है, फिफ्टी आप यहाँ दे रहे हो और फिफ्टी आपने ऊपर दिया, यहाँ दिया, तो पार्शली का मतलब क्या होता है मुझे एक बार समझाओ कि कमेंट बॉक्स में पार्शली का मतलब क्या होता है। पार्शली का मतलब हमारे पास डायरेक्टली होता है कि मैं पार्शली एग्री करता हूँ, मैं थोड़ा एग्री करता हूँ लेकिन ज़्यादा मैं डिसएग्री करता हूँ इससे, ओके। लेकिन आपने यहाँ फिफ्टी फिफ्टी दे रखा है, ना ही कोई मतलब कि इसमें ज़्यादा वो है कि ज़्यादा आपने यूज़ किया हो, ज़्यादा कंटेंट आपने डिसएग्री का पाया हो या एग्रीमेंट का कम पाया हो, लेकिन मुझे तो बिल्कुल सेम लग रहा है फिफ्टी फिफ्टी। लेकिन फिर भी आगे चलते हैं, देखते हैं आगे आपने क्या किया है, हो सकता है आगे आपने कुछ नया लिखा हो और मुझे अब तक समझ में नहीं आया हो, ओके। तो देखते हैं सबसे पहले secondly there are many other methods, कौन कौन से। For hiring one of other common method is taking writing test, okay, writing test so that they जज their theoretical knowledge, theoretical knowledge so that person, however, however they do not get more ideas about that person but जज their personality. Second, अब सेकंड मेथड, पीछे भी आपने सेकंडली लिखा, अब यहाँ आपको सेकंडली लिखने की जरूरत नहीं है क्योंकि यहाँ आप क्या यूज करोगे, यहाँ आप यूज करोगे नेवरदलेस या ननदलेस, ओके, नेवर the less, ये एक ही वर्ड है, ये इसकी जगह क्या करोगे, ननदलेस, ननदलेस। इसका मतलब क्या होता है, इसका मतलब होता है कि आप कंट्रास्ट में बात कर रहे हो, किसी भी एक जो स्टेटमेंट है उसके कंट्रास्ट में आप बात करोगे तो आप नेवरदलेस या ननदलेस लगा सकते हो। आप बीपी टू में अगर आप अपोजिट किसी पॉइंट के बारे में बात कर रहे हो तो आप डायरेक्ट नेवरदलेस या ननदलेस से भी शुरू कर सकते हो। नेक्स्ट पे चलते हैं, नेक्स्ट सेकंडली का यूज नहीं कर सकते आप। Method is group discussion, okay, group discussion which is good where a major job requirement is conversational skill for jobs but there that is not good for all jobs. आप यहाँ कंट्रास्ट भी दे रहे हो और यहाँ आप बोल रहे हो कि आप ये आप नहीं लिख सकते, तो कंक्लूजन देखते हैं direct. In conclusion I think that interview is good method to hiring someone but other common methods are also. अब यहाँ आप क्या यूज कर सकते हो, यहाँ आपको एक बार बताना चाहूंगा, यहाँ आप ऑल्दो का स्ट्रक्चर यूज कर सकते हो, ओके, ऑल्दो का, ऑल्दो, ऑल्दो, ऑल्दो के बाद क्या, interview is good method to hiring someone, इतना आप यूज करके सेंटेंस फॉर्मेशन, कोमा का यूज करके, कोमा का यूज बट की जगह करना है, ओके, बट अदर, अब सेकंड में other common methods are also good to hiring people, okay, ये आप सेकंड सेंटेंस लगा सकते हो, यहाँ आपका ऑल्दो का सेंटेंस फॉर्मेशन यूज हो जाएगी, ओके। तो बीपी वन आपने जो लिखा है ओके, जो बी पी वन आपने जो लिखा है उसमें आप फिफ्टी परसेंट दे रहे हो अपना, आपकी पूरी एनालाइज कर रहा हूँ। और बी पी टू जो आपने लिखा है उसमें आपने भी फिफ्टी परसेंट दिया है। ओके, तो अगेन इसमें देखते हैं, FEEDBACK में देखते हैं। FEEDBACK में आपने डायरेक्ट दिया है जो वो, वो लिखेंगे और देखेंगे क्या कुछ नया एक्स्ट्रा यूज़ कर सकते हो। फिफ्टी परसेंट आपने बी पी वन में दिया, बी पी वन में आपने फिफ्टी परसेंट दिया और फिर बी पी टू में भी आपने फिफ्टी परसेंट दिया, जबकि हमारा टॉपिक क्या था, हमारा टॉपिक था सेवेंटी परसेंट फर्स्ट में देना था और थर्टी परसेंट सेकंड में देना था। ओके, तो यहाँ आप कहीं ना कहीं लैक कर रहे हो। ओके, उसके बाद क्या आपने खुद, आप खुद देखो आपने इसमें क्या आपने कोई एग्जाम्पल दिया है, एग्जाम्पल दिया है, नहीं दिया एग्जाम्पल। क्या आपने कोई भी एक बीपी खत्म किया है देयरफॉर या फिर डेट्स वाई, कोई भी मतलब कि ओवरऑल से कोई बीपी यूज, अ, कंप्लीट किया है? अब वो किस तरह से करते हैं तो आपको एक लेक्चर देखना पड़ेगा, उसके बाद आप दोबारा टास्क सेंड कर सकते हो ग्रुप में, मैं जरूर चेक करूंगा। ओके, तो आपने आपका पैटर्न स्ट्रक्चर मुझे ठीक नहीं लगा कि जिस तरह से हम करते हैं, किस तरह से आखिरकार हम करते हैं। तो स्ट्रक्चर हम किस तरह से करना चाहते हैं और किस तरह से करते हैं। सबसे पहले टॉपिक रिलेटेड स्टेटमेंट होती है हमारे पास। ये बॉडी पैराग्राफ की बात कर रहा हूँ, बॉडी की किसी भी बॉडी पैराग्राफ में बनाओ तो सबसे पहले टॉपिक रिलेटेड स्टेटमेंट, वो मुझे आपकी नहीं लिखी। उसके बाद हम आइडियाज देते हैं। ओके, आइडियाज देते हैं। उसके बाद आइडियाज, आइडियाज की explanation with, okay, with explanation. फिर उसके बाद हम क्या करते हैं, उसके बाद हम एग्जाम्पल देते हैं। एग्जाम्पल मुझे नहीं दिखा कहीं भी। उसके बाद हम ओवरव्यू देते हैं कि हमको इस बीपी के साथ एंड में हमें क्या लगता है। ये हमारा पूरा बॉडी का एक स्ट्रक्चर होता है। अगर आप यूज नहीं करते, अभी भी आप यूज नहीं कर रहे हो, तो इन फोकस इन पे करो। ओके, और दूसरी बात, मुझे आपकी इंट्रोडक्शन कैसी लगी, तो इंट्रो, तो इंट्रो में जहां आपको ज्यादा फोकस करना है वो सबसे फर्स्ट वर्ड है पैराफ्रेज। पैराफ्रेज में आप फोकस करो। ओके, पैराफ्रेज, पैराफ्रेज में आप, आपको फोकस करना है। और सेकंड, आपको ओपिनियन देने का तरीका, उसमें सेंटेंस फॉर्मेशन, मुझे आपके में कहीं भी सेंटेंस फॉर्मेशन ऐसी नहीं लगी। कंक्लूजन में जबकि आप ऑल्दो का स्ट्रक्चर यूज कर सकते थे, लेकिन आपने ऑल्दो का स्ट्रक्चर यूज नहीं किया। ओके, आप बहुत से अच्छे अच्छे सेंटेंस फॉर्मेशन बिल्ड कर सकते हो, फॉर्म कर सकते हो। कहीं जगह आप पास्ट का यूज कर रहे हो, हेड का यूज कहीं जगह आप कर रहे हो, वो हेड का यूज नहीं होना क्योंकि पास्ट में बात हो रही है। अगर आप एग्जाम्पल में किसी सर्वे में यूज करते हेड तो वो करेक्ट होता, क्योंकि हम सर्वे में पास्ट की ही बात करेंगे ज्यादातर। ओके, वो सर्वे वगैरह किस तरह से देना है तो उसकी भी वीडियो चैनल पर अवेलेबल है। प्लीज पहले वीडियो को देखो, उसके बाद टास्क लिखकर मुझे सेंड करो। आप रैंडमली इस तरह से टास्क सेंड कर रहे हो और मैं इसका बैंड स्कोर अगर आप मांगते हो तो मैं सिर्फ और सिर्फ इसका बैंड स्कोर इन्हीं क्राइटेरिया के बिहाफ पर फाइव बैंड देना चाहता हूं इस टाइम। ओके, फाइव बैंड्स। ओके, तो होप सो नेक्स्ट टाइम आप थोड़ी ज़्यादा मेहनत कर कर अपना टास्क सेंड करना और लिख कर सेंड करना, ताकि मुझे भी अच्छा लगे कि नेक्स्ट टाइम आपका टास्क चेक करते समय। सो यहाँ thank you very much for watching this.